Prayagraj जिला गंगा, यमुना और सरस्वती नदियों के संगम पर बसा हुआ है। ऐसी मान्यता है कि सृष्टिकर्ता ब्रह्मा ने सृष्टि का काम पूरा होने पर अपना पहला यज्ञ यहीं पर किया था। कुंभ नगरी प्रयागराज जिले की Allahabad लोकसभा सीट सियासत के लिहाज से हाई प्रोफाइल मानी जाती रही है। पिछले एक दशक से इस सीट पर भाजपा का कब्जा है। यूपी की संसदीय सीट संख्या 52 Allahabad में छठे चरण के तहत 25 मई को मतदान होगा। Allahabad लोकसभा सीट की खासियत यह है कि यहां से हमेशा से राजनीति के दिग्गजों में चुनावी भिड़ंत होती रही। हेमवती नंदन बहुगुणा, छोटे लोहिया के नाम से मशहूर जनेश्वर मिश्र, मंडल के मसीहा विश्वनाथ प्रताप सिंह और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे मुरली मनोहर जोशी प्रयागराज सीट से सांसद रहे। 1984 में राजीव गांधी ने अपने मित्र अभिनेता अमिताभ बच्चन को चुनाव मैदान में उतारा था। उस चुनाव में अमिताभ बच्चन के फिल्मी करिश्मे के सामने हेमवती नंदन बहुगुणा जैसे दिग्गज नहीं टिक सके। हालांकि बोफोर्स विवाद में नाम आने के बाद अमिताभ बच्चन ने कार्यकाल पूरा होने से पहले ही इस्तीफा दे दिया। 1988 के उपचुनाव में विश्वनाथ प्रताप सिंह जीत गए। 1989 में ये सीट कांग्रेस से दूर छिटक गई, फिर उसके खाते में कभी नहीं लौटी। 1989 में जनता दल के जनेश्वर मिश्र Allahabad से सांसद बने। 1991 में भी यह सीट जनता दल के पास रही। सरोज दुबे 1996 तक सांसद रहीं। 1996 से लेकर 1999 तक लगातार 3 बार भाजपा के मुरली मनोहर जोशी ने यहां से जीत दर्ज की, मगर 2004 में समाजवादी पार्टी के रेवती रमन सिंह ने उन्हें हरा दिया। 2009 तक सपा का प्रयागराज लोकसभा सीट पर कब्जा रहा। 2014 के मोदी लहर में ये सीट फिर भाजपा के खाते में आई और श्याम चरण गुप्ता सांसद बने। 2019 में भाजपा ने कांग्रेस की पूर्व नेता रीता बहुगुणा जोशी को प्रयागराज से उतारा। रीता ने यहां जीत का कमल खिलाया। इस बार भाजपा हैट्रिक लगाने की कोशिश में है। कांग्रेस आखिरी बार 40 साल पहले 1984 के चुनाव में यहां से जीती थी। 2019 के लोकसभा चुनाव में Allahabad संसदीय सीट के चुनावी परिणाम को देखें तो यहां पर भाजपा और सपा के बीच मुख्य मुकाबला था। भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर रीता बहुगुणा जोशी को चुनाव में 4,94,454 55.58% वोट मिले तो सपा के राजेंद्र सिंह पटेल के खाते में 3,10,179 34.87% वोट आए थे। रीता बहुगुणा जोशी को चुनाव में 1,84,275 मतों के अंतर से जीत मिली। बात 2014 के चुनाव की की जाए तो इस चुनाव में भाजपा प्रत्याशी श्याम चरण गुप्ता ने 62,000 से वोटों के अंतर से जीत हासिल की। श्याम चरण के खाते में 3,13,772 35.19% वोट आए। सपा के प्रत्याशी रेवती रमन सिंह 2,51,763 28.24% वोट मिले।
बसपा और कांग्रेस प्रत्याशी तीसरे और चौथे स्थान पर रहे। भाजपा ने फूलपुर के मौजूदा सांसद रीता बहुगुणा जोशी का टिकट काटकर नीरज त्रिपाठी को मैदान में उतारा है। बसपा से रमेश कुमार पटेल और कांग्रेस से उज्ज्वल रमन सिंह चुनाव मैदान में हैं। Allahabad लोकसभा क्षेत्र के जातीय समीकरण को देखें तो यहां कुल मतदाताओं की संख्या 18.25 लाख से अधिक है। इस सीट पर ब्राह्मण मतदाता हमेशा निर्णायक रहे हैं। इसके बाद पटेल, बनिया, कायस्थ और मुस्लिम मतदाता प्रत्याशी की जीत तय करते हैं। Allahabad लोकसभा सीट के तहत 5 विधानसभा सीटें शामिल है। इसमें मेजा, करछना, प्रयागराज दक्षिण, बारा और कोरांव विधानसभा सीटें आती हैं। मेजा सीट सपा और बाकी 4 सीटों पर भाजपा काबिज है। ब्राह्मणों और मल्लाहों का गठजोड़ पिछले 2 चुनावों में भाजपा को काफी रास आया। Allahabad में इन दोनों बिरादरी के 6 लाख से अधिक मतदाता हैं और इन्हें भाजपा अपना परंपरागत वोट बैंक मानती रही है। इनके अलावा करीब 2 लाख पटेल मतदाताओं को भी भाजपा अपना परंपरागत वोटर मानती रही है। पार्टी उम्मीदवार नीरज त्रिपाठी की मजबूत दावेदारी के पीछे इन 8 लाख से अधिक मतदाताओं के झुकाव को ही मुख्य वजह माना जा रहा है। लेकिन मेजा से सपा विधायक संदीप पटेल तथा इन तीनों बिरादरी के कई अन्य नेता कांग्रेस के उज्ज्वल के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा बसपा ने भी रमेश पटेल को मैदान में उतारा है। ऐसे में भाजपा इन मतों का बिखराव कितना रोक पाती है देखना होगा। भाजपा के सामने अनुसूचित जाति के मतदाताओं को अपने पक्ष में रोकने की भी चुनौती होगी। इस चुनाव में भाजपा एवं इंडिया गठबंधन के पिछड़ी जाति के नेताओं की परीक्षा भी होगी। Allahabad लोकसभा सीट इस बार विरासत की लड़ाई का चश्मदीद बनेगा। भाजपा और कांग्रेस के उम्मीदवार बड़े सियासी रसूख वाले परिवारों से हैं। इस बार लड़ाई कांटे की है, जीत का कांटा किसी और भी झुक सकता है।